हेलो फ्रेंड, फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल Major Target पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि बिहार बोर्ड ने जो है ना अपना ऑफिशियल सभी विषय का जो है ना मॉडल सेट यहाँ पे प्रकाशित कर दिया है। तो जिनमें हम लोग जो है ना विज्ञान का हल को देख चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सामाजिक विज्ञान का संपूर्ण हल को देखेंगे। इसमें जितने भी क्वेश्चंस को यहाँ पे है ना दोस्तों आपके सामाजिक विज्ञान में सभी प्रश्नों को आज की इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। यानी कि यहाँ पे एक से लेकर अस्सी तक जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिया गया है, यानी कि इसी सभी प्रश्न का यहाँ पे उत्तर जो है ना हंड्रेड टेन परसेंट आपको एक एक क्वेश्चन का उत्तर सही बताएंगे। तो फ्रेंड, अगर आप भी इस बार मैट्रिक के बोर्ड एग्जाम देने वाले दो हज़ार तेईस में, तो इस मॉडल पेपर को जरूर शुरू से लेकर हल कीजिएगा आप भी मेरे साथ, क्योंकि जो भी विद्यार्थी पुराने हैं ना, जो विद्यार्थी हमारे चैनल के माध्यम से पढ़ते हैं, तो काफ़ी सारे प्रश्न जो है ना इसी मॉडल पेपर पे आपको देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से फटाफट से मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. Simple इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोले कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। और ये क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, प्लीज़ दोस्तों क्लास को बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक देखते हुए जाना है और आप कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना जल्दी से लाइव चैट में कमेंट कमेंट करने का। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है। जैसा कि आपको पता है कि एक से जो है ना अस्सी तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे, जिनमें आपको किन्हीं चालीस प्रश्नों का ही उत्तर देना है। और यहाँ पे प्रत्येक का जो है ना दोस्तों प्रत्येक प्रश्न का चार गो विकल्प रहेगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे इंस्ट्रक्शन वगैरह को पढ़ लेना है। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे वस्तुनिष्ठ प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो कि सेक्शन ए में रहेगा कुछ इस प्रकार। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे आज का जो फर्स्ट प्रश्न है ना आपके लिए, देखिएगा दोस्तों यहाँ पे क्या करा है कि आपको बताना है कि भारतीय जनता पार्टी को किस पार्टी का पुनर्जन्म कहा जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड ये प्रश्न जो है ना हम तो आपको नहीं पढ़ाए, लेकिन कुछ इस तरह का प्रश्न हमको बताए थे कि भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है, तो कमल का फूल है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे प्रश्न ये आया हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी को किस पार्टी का पुनर्जन्म कहा जाता है, वही आपको बताना है, ठीक है। तो भारतीय जनसंघ पार्टी को जो है ना पुनर्जन्म कहा जाता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे प्रश्न ये कराया कि आपको बताना है, देखिएगा ध्यान से, कि दलित पैंथर्स नामक संगठन की स्थापना किस राज्य में हुआ, ठीक है। तो फ्रेंड दलित पैंथर्स नामक संगठन की जो स्थापना हुई थी ना महाराष्ट्र में हुई थी, यानी कि यहाँ पे सी ऑप्शन जो है ना करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा संवैधानिक संशोधन नगरीय स्थानीय स्वशासन से संबंधित है। ये वाला क्वेश्चन जो है ना हम आपको कल जो है ना महासीरीज के सीरीज में हम पढ़ाए थे। तो कौन सा संशोधन संवैधानिक संशोधन है जो नगरीय स्थानीय स्वशासन से संबंधित है? तो फ्रेंड चौहत्तरवा अधिशोषण, यानी कि यहाँ पे जो है ना ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे प्रश्न ये कराया कि आपको बताना है कि बलवंत राय मेहता समिति ने अपने प्रतिवेदन में कितने स्तरीय पंचायत राज व्यवस्था की सिफारिश की थी, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों कितने स्तरीय पंचायत राज व्यवस्था की सिफारिश की थी? तो त्रिस्तरीय की थी, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में प्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई, ठीक है। ये भी प्रश्न जो है ना आपको काफी बार पढ़ा चुके हैं। तो भारत में प्रथम नगर निगम की जो स्थापना की गई थी ना दोस्तों मद्रास में की गई थी। और दोस्तों ये मद्रास का नया नाम क्या है? चीन है। साथ में मतलब मद्रास का नया नाम क्या है दोस्तों? चेन्नई है, ठीक है। एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि मद्रास का नया नाम क्या है, चेन्नई, इसे आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। प्रश्न ये करा है कि सर्वप्रथम किस राज्य में महिलाओं को पंचायतों में 50 प्रतिशत आरक्षण दिया, दिया गया था, ठीक है। तो सबसे पहले जो ना किस राज्य में महिलाओं को पंचायतों में 50 प्रतिशत आरक्षण दिया गया था? तो बिहार राज्य में पंचायत, बिहार राज्य में जो है ना महिला को पंचायतों में 50 प्रतिशत आरक्षण दिया गया था। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था को कितने किस राज्यों में लागू किया गया? तो सबसे पहले दोस्तों पंचायती राज व्यवस्था जो है किस राज्य में लागू किया गया था? तो गुजरात राज्य में लागू किया गया था। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये कराया कि आपको बताना है कि दल बदल कानून किन निम्न में से किस पर लागू होता है। ये भी प्रश्न जो है ना आपको काफी बार पढ़ा चुके हैं। तो फ्रेंड ये जो दल बदल कानून लागू होता है ना किस पर लागू होता है? तो सांसदों और विधायकों पर लागू होता है, यानी कि ये दोनों पर लागू होता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिणाम है। तो फ्रेंड ये भी प्रश्न जो है ना आप, आपको काफी पढ़ा चुके हैं। तो क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिणाम क्या है दोस्तों? अलगाववाद है। यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि आपको बताना है कि अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखी, ठीक है। ये भी प्रश्न अब आपको काफी पढ़ा चुके हैं। तो अर्थशास्त्र जो पुस्तक लिखी है ना दोस्तों किसने लिखी है? तो चाणक्य ने लिखी है, इसे आपको याद होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पे जो है ना चाणक्य का दूसरा नाम क्या है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं प्रश्न, तो वो विष्णु गुप्त है। और दोस्तों एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि इंडिका पुस्तक किसने लिखा था? तो मेगास्थनीज ने लिखा था, ठीक है। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। तो फ्रेंड दस नंबर प्रश्न ये कराया कि इनमें से किस देश की संघीय व्यवस्था अन्य से अलग है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए यहाँ पे संयुक्त राज्य अमेरिका की जो संघीय व्यवस्था है ना अन्य से अलग है, इसीलिए यहाँ पे जो है ना सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा।
तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है, देखिएगा प्रश्न एक रहा है कि भारत की संघीय व्यवस्था निम्न में से किससे प्रभावित है, ठीक है। तो फ्रेंड भारत का जो संघीय व्यवस्था है ना किससे प्रभावित है, तो कनाडा से प्रभावित है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है, ध्यान से देखिएगा कि भारतीय संविधान की किस अनुसूची में राष्ट्रीय भाषाओं की सूची है, ठीक है। तो आपको बताना है कि भारतीय संविधान की किस अनुसूची में राष्ट्रीय भाषाओं की सूची है। तो फ्रेंड आठवीं सूची में, यानी कि आठवीं अनुसूची में भारतीय भाषाओं की सूची है। यहाँ पे डी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि राज्य विधानसभा के चुनाव को कराने की जिम्मेदारी किसको है, ठीक है, वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड ये राज्य विधानसभा के चुनाव को कराने की जिम्मेवारी किसकी है, तो भारतीय चुनाव आयोग को है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे ए ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, जो कि ये भी प्रश्न हम आपको पढ़ा चुके हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि शिक्षा को संविधान की किस सूची में रखा गया है, ठीक है। तो फ्रेंड शिक्षा को संविधान की किस सूची में रखा गया है, तो समवर्ती सूची में रखा गया है। समवर्ती सूची में क्या क्या आते हैं, जैसे कि आपका अस्पताल हो गया, शिक्षा हो गया, स्वास्थ्य सेवा हो गया, और यहाँ ये सब क्या होते हैं कि समवर्ती सूची में रखा जाता है ये सबको। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, जो कि हम जो है ना आपको ये भी प्रश्न काफी बार पढ़ा चुके हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ था, ठीक है। तो फ्रेंड जर्मनी का जो एकीकरण पूरा हुआ था ना अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में पूरा हुआ था, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि हुआ हुआ आंदोलन किसने शुरू किया, ठीक है। तो फ्रेंड हुआ हुआ आंदोलन जो है ना किसने शुरू किया था, तो हुएन हुएन फूसो ने शुरू किया था। यहाँ पे ए ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि जनरल लॉन नॉल किस देश के प्रधानमंत्री थे, ठीक है। तो फ्रेंड जनरल लॉन नॉल जो है ना किस देश के प्रधानमंत्री थे, तो काम्बोडिया के प्रधानमंत्री थे। और दोस्तों ये काम्बोडिया कहाँ पे है, तो नेपाल, नेपाल में है। सॉरी दोस्तों यहाँ पे आपके एग्जाम में एक प्रश्न पूछे आते हैं कि ये ये जो है ना मतलब काम्बोडिया जो है ना अंकोरवाट का मंदिर है। काम्बोडिया में क्या है दोस्तों, अंकोरवाट का मंदिर है। और एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि नरोत्तम सिंहानो कहाँ के राजा थे, तो काम्बोडिया के राजा थे। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है प्रश्न एक रहा है कि मार्च 1946 में फ्रांस और वियतनाम के बीच होने वाला समझौता समझौता को किस नाम से जाना जाता है। ये प्रश्न जो है ना हम आपको पढ़ाए थे महासीरीज का जो सामाजिक विज्ञान का जो पहला सेट था ना उसमें हम लोग बताए थे। तो मार्च 1946 में फ्रांस और वियतनाम के बीच जो समझौता हुआ था ना दोस्तों, उस समझौता को हम लोग किस समझौता के नाम से जानते हैं, तो हनवी समझौता के नाम से जानते हैं। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं।
तो फ्रेंड यहाँ पे प्रश्न ये कराए कि यहाँ पे आपको बताना है, उन्नीस में प्रश्न ये कराया कि ध्यान से देखना है कि गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कहाँ की, ये भी प्रश्न हम आपको पढ़ा चुके हैं। तो गांधी जी ने साबरमती आश्रम की जो स्थापना की थी ना दोस्तों, कहाँ पे की थी? तो अहमदाबाद में की थी, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा क्या कराए कि आपको आपको बताना है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वशासन की जगह स्वराज का लक्ष्य प्रस्तावित किया गया, ठीक है, तो वही आपको बताना है। तो फ्रेंड ये जो है ना कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वशासन की जगह स्वराज का लक्ष्य प्रस्तावित किया गया था? तो कलकत्ता अधिवेशन में किया गया था। और दोस्तों कब किया गया था? तो 1920 ईस्वी में किया गया था। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना आप लोग लाइव चैट में भी कमेंट कर सकते हैं। प्रश्न ये कराए कि दांडी यात्रा में देखिएगा दांडी यात्रा से किस आंदोलन की शुरुआत हुई? तो फ्रेंड दांडी यात्रा से जो ना किस आंदोलन की शुरुआत हुई थी वही आपको बताना है। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी, ये भी प्रश्न हम आपको काफी पढ़ा चुके हैं। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया, ठीक है। तो फ्रेंड गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है, प्रश्न ये करा है कि तेईस नंबर प्रश्न है, देखिएगा क्या करा है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी, ये भी प्रश्न हम आपको पढ़ा चुके हैं। तो फ्रेंड फॉरवर्ड ब्लॉक की जो स्थापना की थी ना किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस ने की थी। और दोस्तों कहाँ पे की थी फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना? तो सिंगापुर में की थी। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि बंगाल विभाजन कब और किसने किया था, ये भी प्रश्न आपको आपको जो है ना काफी बार पढ़ा चुके हैं। तो फ्रेंड बंगाल का विभाजन किसने किया था? तो लॉर्ड कर्जन जी ने किया था। अब कब किया था? तो उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में किया था, यानी कि यहाँ पे ए ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट अगला प्रश्न ये कराया कि आपको बताना है कि निम्न में से कौन मित्र राष्ट्र नहीं है। तो यहाँ पे देखिएगा मित्र राष्ट्र कौन नहीं है वही आपको बताना है। तो फ्रेंड ये ब्रिटेन जो है ना ये मित्र राष्ट्र नहीं है, यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या कराया कि स्वराज पार्टी का प्रथम सम्मेलन कहाँ पे हुआ था? तो फ्रेंड है स्वराज पार्टी का जो प्रथम सम्मेलन हुआ था ना कहाँ पे हुआ था? इलाहाबाद में हुआ था। यहाँ पे ए ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि आपको बताना है कि इनमें से किसने पावरफुल यहाँ पे पावर लूम का आविष्कार किया था, ठीक है। तो फ्रेंड पावर लूम का जो आविष्कार किया था ना किसने किया था वही आपको बताना है। तो एडमंड कार्टन कार्टराइट ने किया था, एडमंड कार्टराइट ने किया था। यहाँ पे जो है ना सी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि न्यू डील नामक नवीन आर्थिक नीति कहाँ लागू हुआ, ठीक है। तो फ्रेंड न्यू डील नामक नवीन आर्थिक नीति जो है ना कहाँ पे लागू हुआ था? तो अमेरिका में लागू हुआ था। यहाँ पे जो है ना बी ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही उत्तर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपको बताना है कि उन्नीस सौ में सोवियत संघ के विघटन के उपरांत कौन देश महाशक्ति के रूप में उभरा, ठीक है, वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड है संयुक्त राज्य अमेरिका ने उभरा था। यहाँ पे डी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि इनमें से कौन देश दक्षेस का सदस्य नहीं है। दक्षेस का सदस्य जो है ना कौन सा देश नहीं है, तो इंडोनेशिया नहीं है। यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों सार्क का मुख्यालय कहाँ पे है? एग्जाम में एक प्रश्न, दक्षेस का अर्थ क्या होता है दोस्तों? सार्क होता है। क्या होता है? सार्क। और ये सार्क का मुख्यालय कहाँ पे है? तो काम्बोडिया में है। और दोस्तों सॉरी काम्बोडिया नहीं होगा, यहाँ पे एग्जाम में एक प्रश्न पूछे आते हैं कि सार्क का मुख्यालय कहाँ है, तो काठमांडू में। कहाँ पे है दोस्तों? काठमांडू में। और काठमांडू कहाँ पे है? नेपाल में। एग्जाम में ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इनमें कौन देश दक्षेस का सदस्य नहीं, यानी कि सार्क का सदस्य नहीं है? इंडोनेशिया नहीं है, ठीक है। और सार्क का मुख्यालय कहाँ पे है? तो काठमांडू में है। और काठमांडू कहाँ पे है दोस्तों? नेपाल में है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है, ध्यान से देखिएगा कि रूसो किस देश का रहने वाला था, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो रूसो था ना किस देश का रहने वाला था, तो फ्रांस देश का रहने वाला था। ये भी प्रश्न हम आपको काफी पढ़ा चुके हैं। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्या कराए कि अल हिलाल का संपादन किसने किया था। तो फ्रेंड है अल हिलाल का जो संपादन किया था ना किसने किया था, तो मौलाना अब्दुल, यहाँ पे देखिएगा मौलाना अब्दुल कलाम आजाद जी ने किया था। यहाँ पे ए ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि गुटेनबर्ग ने सबसे पहले किस पुस्तक की छपाई की थी। तो फ्रेंड गुटेनबर्ग ने सबसे पहले जो है ना बाइबल पुस्तक की छपाई की थी। यहाँ पे जो है ना सी ऑप्शन बिल्कुल ही हंड्रेड परसेंट राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि महात्मा गांधी ने इनमें से किसका संपादन किया था। यह भी प्रश्न जो है ना आपको जो है ना पढ़ा चुके हैं। तो फ्रेंड महात्मा गांधी ने किसका संपादन किया था, तो यंग इंडिया पुस्तिका का संपादन किया था। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि काउंट कावर को विक्टर एमेनुअल ने किस पद पर नियुक्ति किया था, ठीक है। तो ये भी प्रश्न जो है ना आपको काफी बार पढ़ा चुके हैं। तो काउंट कावर को विक्टर एमेनुअल ने किस पद पर नियुक्ति किया था, तो प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया था। यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि वियना सम्मेलन की मेजबानी किसने की। तो फ्रेंड वियना सम्मेलन की जो मेजबानी की थी ना किसने की थी, तो मेटरनिख ने की थी। यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों एग्जाम में एक प्रश्न नहीं पूछे आते कि बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया था, तो लेनिन जी ने किया था, इसे आपको याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। ये प्रश्न ये कराया कि आपको बताना है कि आंतरिक विद्रोह को दबाने के लिए रूस में किस संगठन की स्थापना हुई। तो आंतरिक विद्रोह को दबाने के लिए जो ना रूस में किस संगठन की स्थापना हुई थी, तो चेका संबंधन संबंध यहाँ पे संगठन की स्थापना हुई थी चेका की। यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों चेका क्या है, यह एक प्रकार का विशेष पुलिस दस्ता है। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई थी, तो भारत में उपभोक्ता अधिनियम संरक्षण की जो घोषणा हुई थी ना दोस्तों, यहाँ पे देखिएगा प्रश्न एक रहा है कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई थी, वही आपको बताना है, ठीक है। तो उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुई थी, जो कि यहाँ पे ऑप्शन में दिया गया ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे ये भी प्रश्न हम आपको काफी पढ़ा चुके हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस जो मनाया जाता है ना पंद्रह मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है ध्यानपूर्वक एक एक क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे लाइव चैट में कमेंट कीजिएगा, ठीक है। इससे हमको पता चलेगा कि आपका तैयारी जो अच्छी तरीके से चल चल रही है। यहाँ पे आपको बताना है चालीस नंबर प्रश्न है, देखिएगा दोस्तों ये करा है कि भारत में सबसे पहले सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगाया गया था। तो फ्रेंड है भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का जो अनुमान लगाया गया था ना दोस्तों कब लगाया, लगाया गया था, तो अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में लगाया गया था, ठीक है। और दोस्तों एग्जाम में प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान किसने लगाया था, तो दादा भाई नौरोजी ने लगाया था, इसे आपको साथ में याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि गरीबी की तुलना किस अर्थशास्त्री ने कैंसर रोग से की है, ठीक है। तो गरीबी की गरीबी की तुलना किस अर्थशास्त्री ने कैंसर कैंसर रोग से की है, वही आपको बताना है। तो कोरोना, यहाँ पे दोस्तों आपको बताना है कि गरीबी की तुलना किस अर्थशास्त्री ने कैंसर रोग से की है, वही आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ना दोस्तों क्या हो जाएगा, वही आपको बताना है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका कुजनेल्स ने, यानी कि यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि मानव विकास सूचकांक में इनमें से किसे सम्मिलित सम्मिलित किया गया है। तो मानव विकास सूचकांक में किसे सम्मिलित किया गया तो फ्रेंड है देखिएगा जीवन प्रत्याशा को सम्मिलित किया गया है, शिक्षा प्राप्ति को सम्मिलित किया गया है, जीवन स्तर को सम्मिलित किया गया है, यानी कि ये सभी को सम्मिलित किया गया है। यहाँ पे डी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि भारत में आर्थिक नियोजन का काम कौन सी संस्था करती है। तो फ्रेंड है भारत में आर्थिक नियोजन का जो काम करती है ना कौन सी संस्था करती है वही आपको बता देना है। तो नीति आयोग करती है। यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी, तो 2015 में हुई थी, इसे आपको याद होना चाहिए, ठीक है, इसे आपको याद होना चाहिए। और दोस्तों योजना आयोग से बदल करके जो है ना नीति आयोग बना है। और दोस्तों योजना आयोग का जो स्थापना हुई थी ना कब हुई थी, तो 15 मार्च है 1950 ईस्वी में हुई थी, इसे आपको साथ में याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है दोस्तों प्रश्न ये कराया कि यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिख रहा है, इसको थोड़ा नीचे कर लेते हैं, सॉरी। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों प्रश्न ये कराया कि poverty and un British rule in India नामक किताब किसने लिखा, ठीक है। तो फ्रेंड है party and un British rule in India नामक जो पुस्तक लिखा ना लिखा था ना किसने लिखा था, तो दादा भाई नौरोजी जी ने लिखा था, ठीक है। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं।
तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि स्वीडन की मुद्रा क्या है। तो यहाँ पे स्वीडन की जो मुद्रा है ना क्रोना है। क्या है? क्रोना। इसे आपको याद होना चाहिए। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि निम्नलिखित में कौन भारत का सर्वोच्च बैंकिंग संस्थान है? तो भारत का जो सर्वोच्च बैंकिंग संस्थान है ना दोस्तों क्या है वही आपको बताना है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक है, यानी कि आरबीआई है। और दोस्तों ये भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पे है? तो मुंबई में है। इसे आपको साथ में याद होना चाहिए। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न था। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है, देखिएगा प्रश्न ये करा है कि सॉरी दोस्तों यहाँ पे इसको नीचे कर लेते हैं, एक मिनट यहाँ पे जी देखिएगा दोस्तों यहाँ पे सैंतालीस नंबर प्रश्न ये करा है कि आपको बताना है, देखिएगा ध्यानपूर्वक कि मानव के सर्व सर्वांगीण विकास एवं सामाजिक आर्थिक विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या है, ठीक है। तो फ्रेंड मानव के सर्वांगीण विकास और सामाजिक आर्थिक विकास के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण है ना क्या चीज़ है वही आपको बता देना है। तो शिक्षा इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे डी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है प्रश्न एक रहा है कि इनमें से कौन भारतीय भारतीय जीवन निर्वाह का मुख्य साधन है। तो फ्रेंड भारतीय जीवन जीवन निर्वाह का जो मुख्य साधन है ना दोस्तों क्या क्या चीज़ है? उद्योग धंधे है, व्यापार है, या कृषि है, या फिर विनिर्माण है। तो फ्रेंड भारत में खास करके जो है ना जीवन निर्वाह का जो मुख्य साधन है कृषि है, यानी कि भारत में जो है ना अस्सी प्रतिशत आबादी कृषि पर कार्य कर रही है। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि प्राथमिक क्षेत्र में कौन सी क्रियाएं आर्थिक क्रियाएं शामिल है। तो प्राथमिक क्षेत्र में कौन कौन सी क्रियाएं आती है दोस्तों वही आपको बताना है। तो कृषि और खनन आती है, यानी कि यहाँ पे जो है ना ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो प्राथमिक क्षेत्र में कौन सी क्रियाएं सम्मिलित है? तो खनन और कृषि है, इसे आपको याद होना चाहिए। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि सोने के आभूषण की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए किस मानक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो सोने के आभूषण की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए जो है ना हॉलमार्क की आवश्यकता होती है, ठीक है। और दोस्तों आपके एग्जाम में प्रश्न नहीं पूछे जाते कि कृषि उत्पादों को सुनिश्चित करने के लिए किस मार्क की आवश्यकता होती है, तो यज्ञ मार्क की आवश्यकता होती है, ठीक है। कृषि उत्पादक यानी कि जो भी कृषि से संबंधित प्रोडक्ट बनता है ना तो उसको उसका मानक चिन्ह क्या होता है दोस्तों, एक मार्क होता है। और ये जो हॉलमार्क होते हैं ना सोने के आभूषण की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि इनमें से किस संस्था का गठन उन्नीस सौ चौवन में किया गया था, ठीक है। तो कौन सा संस्था का गठन उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में किया गया था वही आपको बताना है। तो राष्ट्रीय प्रतिदर्श संरक्षण संरक्षण संगठन की स्थापना किया गया था, ठीक है, गठन किया गया था।
तो किस संस्था का गठन उन्नीस सौ चौवन में किया गया था दोस्तों? राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन की का गठन किया गया था। यहाँ पे सी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है कि मौसमी बेरोजगारी पाई जाती है। तो फ्रेंड ये मौसमी बेरोजगारी जो है ना कौन सा क्षेत्र में पाई जाती है? तो कृषि क्षेत्र में पाई जाती है। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का गुण है। तो बताइए आपकी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का गुण क्या क्या चीज़ है दोस्तों? निजी लाभ है, मूल मंत्र है और इनके साथ साथ साधनों की निजी स्वामित्व है, यानी कि ये सभी है। यहाँ पे डी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि तरुण भारत संघ का संबंध किस राज्य से है। तो तरुण भारत संघ का जो संबंध है ना किस किस राज्य से है? तो राजस्थान राज्य से है। यहाँ पे ए ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि रूस के सहयोग से किस विद्युत संयंत्र का निर्माण किया गया है। तो रूस के सहयोग से जो ना किस विद्युत संयंत्र का निर्माण किया गया है वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड कहेगा परमाणु विद्युत गृह, यानी कि इसका निर्माण किया गया है। सॉरी दोस्तों यहाँ पे हम आपको बता देते हैं कि रूस के सहयोग से किस विद्युत संयंत्र का निर्माण किया गया है। तो यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन बी में आपका दिया गया है कुडनकुलम परमाणु विद्युत गृह का निर्माण किया गया है। यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों कैगा परमाणु विद्युत गृह और कलपक्कम परमाणु विद्युत गृह कहाँ पे स्थित है? तो तमिलनाडु में है। और दोस्तों ये जो नरोरा नाभिक के विद्युत संयंत्र या फिर विद्युत गृह है ना कहाँ पे स्थित है? अगर पूछा जाए तो यूपी में है, यानी कि उत्तर प्रदेश में है। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि डेक्कन ओडिसी डेक्कन ओडिसी किस राज्य में चलाई जाती है? तो फ्रेंड डेक्कन ओडिसी जो है ना किस राज्य में चलाई जाती है? तो महाराष्ट्र राज्य में चलाई जाती है। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम आपको पढ़ा चुके हैं कि भारत में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो फ्रेंड भारत में वायु परिवहन का जो राष्ट्रीयकरण किया गया था ना कब किया गया था? तो उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था, यानी कि यहाँ पे ए ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि इन्नौर बंदरगाह किस राज्य में स्थित है। तो फ्रेंड ये जो इन्नौर बंदरगाह स्थित है ना किस राज्य में स्थित है वही आपको बताना है। तो तमिलनाडु राज्य में स्थित है। यहाँ पे डी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। देखिएगा प्रश्न एक रहा है कि बिहार की प्राचीनतम नदी घाटी परियोजना है। तो बिहार की जो प्राचीनतम नदी घाटी परियोजना है ना सो नदी घाटी परियोजना है, यानी कि यहाँ पे जो है ना ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है। तो फ्रेंड नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान उद्यान जो है ना उद्यान किस कहाँ पे स्थित है, कौन से राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु सॉरी दोस्तों, नांदा देवी राष्ट्रीय उद्यान जो है ना कहाँ पे स्थित है, कौन सा राज्य में स्थित है, वही आपको बता देना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है, ये भी प्रश्न हम आपको पढ़ा चुके हैं। तो बिहार में जो है ना सात प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है। यहाँ पे डी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि इनमें से कौन अकार्बनिक खनिज नहीं है। तो अकार्बनिक खनिज यहाँ पे कौन नहीं है वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि अकार्बनिक खनिज जो है ना कौन नहीं है। तो बिटुमिनस या फिर खनिज तेल या फिर प्राकृतिक गैस, ये सभी क्या है दोस्तों कार्बनिक खनिज है, लेकिन यहाँ पे नहीं है तो लिखा हुआ है, तो यहाँ पे जो है ना नहीं है नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे आपका क्वेश्चन में क्या होगा सिर्फ कि इनमें कौन कार्बनिक खनिज है, तो बिटुमिनस है, खनिज तेल है और प्राकृतिक गैस है, यानी कि ये सभी क्या है दोस्तों कार्बनिक खनिज है। यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पैंसठ नंबर प्रश्न क्या करा है कि सीमेंट उद्योग का कच्चा माल कौन है। तो ये भी प्रश्न हम आपको पढ़ा चुके हैं। तो सीमेंट उद्योग का जो सबसे प्रमुख कच्चा माल है ना चूना पत्थर है। और दोस्तों एक प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि किस राज्य में सबसे अधिक होता है चूना पत्थर, तो चूना पत्थर का उत्पादन जो है ना राजस्थान राज्य में सबसे ज़्यादा होता है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का पहला तेल शोधक कारखाना कहाँ पे है। तो भारत का पहला तेल शोधक कारखाना कहाँ पे है दोस्तों, डिगबोई में है। और डिगबोई कहाँ पे स्थित है, तो असम में स्थित है, इसे आपको याद होना चाहिए। और दोस्तों खनिज तेल का विशाल भंडार कहाँ पे है, तो असम में है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है। तो फ्रेंड है ये मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है, ये भी प्रश्न हम आपको काफी बार पढ़ा चुके हैं। तो ये मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है, खनिज तेल के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पे सी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल कौन है। तो भारत का जो प्रमुख खाद्यान्न फसल है ना, यानी कि भारत का जो प्रमुख खाने वाला फसल क्या है दोस्तों, चावल है, यानी कि यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि जूट उत्पादन में कौन देश अग्रणी है। तो जूट के उत्पादन में कौन देश दोस्तों सबसे आगे है, अग्रणी है, वही आपको बताना है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ना दोस्तों क्या हो जाएगा वही आपको बताना है। तो यहाँ पे बांग्लादेश हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों भारत में जूट कहाँ पे एक एग्जाम में अगर ये प्रश्न पूछा जाए कि भारत के किस राज्य में जूट का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, तो वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल राज्य में जूट का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। और दोस्तों जूट को जो है सुनहरा रेशा कहा जाता है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि देखिएगा प्रश्न एक रहा है कि इन राज्यों में कौन लौह अयस्क का अग्रणी उत्पादक है, ठीक है। तो लौह अयस्क का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है, तो कर्नाटक राज्य में होता है। ये भी प्रश्न हम आपको पढ़ा चुके हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि किसे बिहार का रेशम नगर कहा जाता है। तो रेशम नगर किसे कहा जाता है दोस्तों, तो भागलपुर नगर को जो है ना रेशम नगर कहा जाता है बिहार का। यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि बिहार की अर्थव्यवस्था में किस क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान है? तो बिहार की, यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, बिहार की अर्थव्यवस्था में किस क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान है? तो कृषि क्षेत्र का सबसे ज़्यादा योगदान होता है, यानी कि यहाँ पे ए ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराएगी, बिहार की बड़ी, यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार की बड़ी तरासादियों में से एक है। तो फ्रेंड है बिहार की बड़ी तरासादियों में ए, में से क्या दोस्तों बाढ़ है, क्योंकि बिहार में जो है ना उत्तरी बिहार में प्रत्येक वर्ष जो है ना बाढ़ आता है, बाढ़ आना तय है प्रत्येक वर्ष उत्तरी बिहार में, इसीलिए बिहार की बड़ी तरासादियों में से एक क्या है, उत्तरी बिहार, यानी कि बाढ़ है दोस्तों। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि कुशहा तटबंध किस नदी पर है? तो फ्रेंड ये कुशहा तटबंध जो है ना किस नदी पर स्थित है? तो कोसी नदी पर स्थित है। और दोस्तों बिहार का अशोक किस नदी को कहा जाता है? तो ये कोसी नदी को कहा जाता है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि सतलज नदी पर कौन सी कृत्रिम जलाशय बनाया गया है? ठीक है, तो सतलज नदी पे जो है ना दोस्तों कौन सी कृत्रिम जलाशय बनाया गया है वही आपको बताना है। तो गोविंद सागर झील में बनाया गया है। कौन सा झील में? गोविंद सागर झील में। यहाँ पे डी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि आपदा प्रबंधन का प्रमुख घटक कौन है? तो आपदा प्रबंधन का जो प्रमुख घटक है ना दोस्तों क्या क्या चीज है वही आपको बताना है। तो स्थानीय स्वशासन है, स्वयंसेवी संगठन है और गांव मोहल्ले के लोग है, यानी कि ये सभी है। आपदा प्रबंधन जब भी आता है ना, आपदा जब भी आते हैं तो गांव मोहल्ले के लोग क्या करते हैं, सहयोग करते हैं, ठीक है। स्थानीय स्वशासन भी आते हैं और स्वयंसेवी संगठन, यानी कि ये सभी होते हैं। यहाँ पे डी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि सुदूर संवेदी उपग्रह, जिसको हम लोग क्या कहेंगे, remote sensing, remote sensing satellite कहेंगे, इसका उपयोग जो है ना किस लिए किया जाता है? तो फ्रेंड इसका उपयोग जो होता है ना संसाधनों की खोज के लिए किया जाता है। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि 26 दिसंबर 2004 को विश्व के किस हिस्से में भयंकर सुनामी आया था, वही आपको बताना है। तो हिंद महासागर में आया था। कौन सा महासागर में आया था? हिंद महासागर में। यहाँ पे सी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में अत्यंत विनाशकारी भूकंप कब आया था? तो भारत में अत्यंत विनाशकारी जो भूकंप आया था ना उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में आया था, ठीक है। कब आया था? उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि सुनामी किस भाषा का शब्द है? तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि सुनामी जो है ना किस भाषा का शब्द है, तो यहाँ पे हिंदी या फिर अंग्रेजी या फिर जापानी और ऑप्शन डी अरबी, ठीक है। तो फटाफट से कमेंट करके बता सकते हैं। तो सुनामी जो है ना दोस्तों ये कहाँ पे आता है? तो जापान, जापान में सबसे ज़्यादा सुनामी आता है, इसलिए जो है ना ये जापानी शब्द होता है। एक प्रश्न नहीं पूछा जाता कि ये जो सुनामी है ना किस देश का शब्द होती है, तो जापानी शब्द मतलब जापानी शब्द होते हैं, ठीक है। यहाँ पे सी ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा ना। तो फ्रेंड यहाँ पे जो है ना हम लोग क्लास टेन के सोशल साइंस का जो ऑफिशियल मॉडल सेट है एक से लेकर के अस्सी तक है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न का उत्तर जो है ना हंड्रेड टेन परसेंट यहाँ पे सही आंसर की बता चुके हैं। तो आप जल्दी से बताइए कि एक से अस्सी तक में से आपको जो है ना चालीस सही करना था, तो आप लोग कितने परसेंट का सही और सटीक आंसर दे पाए। तो जल्दी से फटाफट से जाइए लाइव चैट में कमेंट कीजिए या फिर कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया ना, तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिएगा ताकि वो और भी विद्यार्थी जो है ना इस वीडियो को देख सके। तो आप लोग लाइक नहीं करते तो जल्दी से लाइक कीजिए ताकि सभी विद्यार्थी जो है ना मॉडल सेट का यहाँ पे सॉल्यूशन वो भी पा सके। और दोस्तों इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में जरूर शेयर कीजिएगा। इनके साथ साथ जो है ना बहुत जल्दी इसका जो है ना इतिहास का यानी कि इसका शॉर्ट टाइप आंसर जो क्वेश्चन है ना, इसका हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, आंसर देंगे इसका भी सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न का भी, ठीक है। तो जितने भी क्वेश्चन है ना तो सभी का यहाँ पे हम लोग आंसर की देने वाले हैं इसी चैनल पे, ठीक है। आंसर की क्या आंसर देने वाले हैं सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न का भी। तो इसलिए इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और जो भी विद्यार्थी अभी तक मॉडल पेपर को डाउनलोड नहीं किया ना, तो जल्दी से मेरा व्हाट्सएप नंबर को सेव कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोले कि सर अभी तक जो है ना मॉडल पेपर नहीं डाउनलोड कर पाए, तो हम जो है ना आपको वीडियो भेज देंगे कि कैसे मॉडल पेपर को डाउनलोड किया जाता है। तो फ्रेंड फिर मिलते हैं यहाँ पे छः बजे वाला क्लास में। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, thank you.